हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे भिंडी do pyaza. बहुत ही बढ़िया से रेसिपी और बहुत ही आसान से रेसिपी। तो सबसे पहले तो हाफ के जी भिंडी ली है, पानी से धो लिया और उसके बाद मैंने सूखे कपड़े से इसे अच्छे से पोंछ लिया है। उसके बाद मैंने दो टुकड़ों में इसे काटा, बीच में भी इसे कट लगा के मैंने अंदर से भी भिंडी देख ली है। तो इसमें कभी-कभी कीड़ा भी होता है, तो इसलिए हमें उसको, अ, बीच में भी थोड़ा सा कट लगा के देख लेना है। एक मीडियम साइज़ का मैंने टमाटर ले लिया है, उसके बीज जो होते हैं उसे पूरा मैंने निकाल दिया और थोड़ा सा बड़े टुकड़ों में ही टमाटर मैंने रखा है, इसे बहुत ज़्यादा मैंने छोटा नहीं रखा है। आपके हिसाब से आपको छोटा चाहिए तो वैसे भी आप रख सकते हैं। एक, अ, प्याज लिया है छोटा वाला और उसे मैंने, अ, बड़े टुकड़ों में काटा, उसे भी खोल के रख दिया है। और एक टमाटर मीडियम साइज़ का, उसका मैंने मिक्सी में डाल के उसको थोड़ा सा चला लिया है, उसकी प्यूरी बना ली है। एक मीडियम साइज़ का, अ, प्याज लिया है बारीक चॉप करके, चार हरी मिर्च ली है, मिर्च आपके हिसाब से आप ले सकते हैं। तो अभी कढ़ाई में तीन चम्मच जितना मैं तेल डाल देती हूँ और इसमें अभी हमने जो भिंडी काट के रखी है वो डाल देते हैं। और हाई फ्लेम पे हमें इस दो मिनट के लिए इस भिंडी को भून लेना है। इससे हमारी भिंडी खिली खिली बनेगी, वो जो चिपचिपी भिंडी बनती है वो नहीं बनेगी, अच्छे से खिली खिली बनेगी। तो बस हाई फ्लेम पे ही इसे भूनना है, इसे कम आंच पे नहीं भूनना है। और थोड़ा सा नमक भी मैंने इसके साथ डाल दिया है ताकि, अ, भिंडी में अच्छे से नमक लग जाए। तो बस अभी दो मिनट के लिए मैं इसे अच्छे से भून लेती हूँ। और भुनने के बाद देखिए अभी इसका थोड़ा सा कलर भी चेंज हो चुका है और ये थोड़ी सी नरम भी पड़ चुकी है। तो बस अभी इस भिंडी को हम निकाल लेंगे। तो आधी भिंडी तो हमारी अभी पक चुकी है। तो बस सारी भिंडी मैंने निकाल ली है। अभी इसी में हमें प्याज डालना है। तो अभी ऑयल थोड़ा सा बचा है तो इसलिए ऑयल का इस्तेमाल नहीं करने वाले हैं। और प्याज को भी हाई फ्लेम पे हमें थोड़ा हमें भून लेना है। इसको प-, इसको पकाना नहीं है, थोड़ा सा क्रंच इसके अंदर होना चाहिए, इतना ही इसे भूनना है। तो देखिए अभी ये, अ, थोड़ा सा मैंने भून लिया, उसके बाद मैंने इसमें टमाटर डाल दिया है। तो बस ये टमाटर भी हमें थोड़ा सा भून लेना है, बहुत ज़्यादा नहीं भुनेंगे वरना ये गल जाएंगे, इसलिए हमें थोड़ा सा ही भूनना है हाई फ्लेम पे।
तो बस अभी ये टमाटर प्याज भी भून चुका है, इसे भी निकाल लेते हैं। और इस सब्ज़ी को आप ज़रूर बना के देखना, क्योंकि ये सब्ज़ी आप होटल में खाने के लिए जाते हैं, पर घर में हम बहुत ही आसानी से सिंपल तरीके से ये बनती है और घर में भी बना के खा सकते हैं। तो बस ऑयल डाल दिया है एक चम्मच और इसमें मैंने थोड़ा सा जीरा डाल दिया और हरी मिर्च और प्याज डाल दिया है। तो हरी मिर्च प्याज को हमें अच्छे से भून लेना है और थोड़ा सा मैंने जीरा भी पहले डाला था इसमें और थोड़ा सा हींग, एक पिंच जितना मैंने हींग भी डाला है। थोड़ा सा नमक डालना है। तो भिंडी में भी हमने पहले नमक डाला था, तो उसे ध्यान में रखते हुए आपको नमक इसमें डालना है। तो प्याज अभी थोड़ा सा भून चुका है, तो इसमें मैंने ये लहसुन डाल दिया है, अदरक और लहसुन। तो थोड़ा सा मैंने इसको कूट के डाला है, मेरे पास अभी ये पेस्ट नहीं थी इसलिए मैंने इसको कूट के डाला है। और अदरक लहसुन भूनने के बाद फिर हमें इसमें टमाटर डालना है जो हमने पीस के रखा था। तो बस अभी टमाटर को हमें अच्छे से भून लेना है। तो देखिए अभी टमाटर से ऑयल छूटने लगा है, दिखने लगा है, तो इतना हमें टमाटर को भून लेना है। अभी हम इसमें हल्दी डाल देते हैं, थोड़ी सी लाल मिर्च। तो लाल मिर्च और हरी मिर्च दोनों भी हमने इसमें डाला है, तो उसे ध्यान में रखते हुए आपको डालना है। और धनिया पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर भी डाल दिया है। आधा चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला था, थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा सा गरम मसाला भी मैंने इसमें डाल दिया है। तो बस मसालों को हमें कम आंच पे थोड़ा सा भून लेना है। तो देखिए अभी ये मसाला मैंने भून लिया, उसके बाद मैंने इसमें दही डाल दिया है। तो दही फ्रेश होना चाहिए, खट्टा वाला दही मत डाल दीजिए, वरना आपकी जो सब्ज़ी है वो खट्टी सी लगेगी। अगर पसंद हो तो डाल सकते हैं। तो बस तीन चम्मच जितना मैंने दही डाला और दही को भी अभी अच्छे से भून लेना है, इसे कच्चा नहीं रखना है। बस अभी दही को भी मैं मसालों के साथ अच्छे से भून लेती हूँ। तो देखिए मसाला मैंने अच्छे से भून लिया और हमने जो भिंडी भून के रखी थी वो अभी हम इसमें डाल देते हैं। और भिंडी तो हमारी पहले हमने जो भुनी थी तो उसी में आधी ये पक चुकी है। बस अभी ये मसालों के साथ हल्के हाथों से मिलाना है, वरना ये मैश हो जाएगी। तो हल्के हाथों से अभी मैं इसे मिला लेती हूँ।
और गैस की फ्लेम मैंने अभी कम ही रखी है, कम आंच पे मैंने इसे अभी मिला दिया है। बस हल्के हाथों से मिलाना है। और हमने जो टमाटर और प्याज भून के रखा था वो भी मैंने इसमें डाल दिया है। तो बस अभी पाँच मिनट के लिए हमें इसे रखना है कम आंच पे, ताकि जो आधी भिंडी पकना बाकी था तो वो भी पक जाए। तो देखिए अभी मैंने ये पाँच मिनट के लिए इसे मैंने भुना है। बीच बीच में आपको इसे चम्मच से थोड़ा सा उलट पुलट करना है, बहुत ज़्यादा नहीं, वरना फिर भिंडी हमारी मैश हो जाती है। तो बस अभी थोड़ा सा हरा धनिया बारीक कटा हुआ मैंने इसके ऊपर डाल दिया है। और हरा धनिया जब हम डालते हैं इसका मतलब हमारी सब्ज़ी बनके रेडी हो जाती है। तो बस अभी ये हमारी भिंडी दो प्याज़ा बनके रेडी है। होटल या ढाबा पे इसे खाने खाने से अच्छा आप इसे घर पे बना के देखना। आप इसे कभी होटल पे या ढाबे पे नहीं मंगाएंगे, इतनी स्वादिष्ट सब्ज़ी बनती है और बहुत ही आसानी से बनती है। तो देखिए ये हमारा भिंडी दो प्याज़ा बन के रेडी है। इसे आप ज़रूर बनाइए और ये रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और कमेंट करके भी बताइए आपकी भिंडी दो प्याज़ा कैसे बनी है। तो बस अभी ये कम आंच पे ही मैंने इसे किया है। तो देखिए इसे मैंने अभी प्लेट में निकाल लिया है। आप देख सकते हैं ये हमारी भिंडी दो प्याज़ा बन के रेडी है। तो प्याज टमाटर आपके हिसाब से थोड़ा सा छोटा भी काट सकते हैं। तो जैसे होटल में या ढाबे पे मिलता है उसी तरीके से मैंने आपको ये बना के दिखाया है। इसे आप ज़रूर बनाइए, बहुत ही अच्छी सब्ज़ी बनती है और बहुत ही जल्दी भी बनती है। इसमें कुछ ज़्यादा समय भी नहीं लगता है। बस इसे बना के देख लीजिए, बहुत ही बढ़िया से रेसिपी है ये।